हर व्यक्ति का व्यक्तिकत उसकी विचारों पर निर्वर करता है वह अच्छे विचार व्यक्ति को विकास के पतपर अगरसर करते हैं आदमी वो महान होता है जो अपने पास बेठे इंसान को छोटा महसूस ना होने दे इंसान की लाइफ में दुख इसलिए आते हैं ताकि वो इंसान सुख का महत्व समझ सके अच्छे और शच्छे रिष्टे ना तो खरीदी जा सकते हैं ना है उद्धार लिए जा सकते हैं इसलिए उन लोगों को जरूर महत्व दे जो आपको महत्व देते हैं को संगती वाले इंसान से दूर ही रहना चाहिए क्योंकि आप बले कितने ही समझतार हो चाला क्यों ना हो कभी ना कभी आप उसकी वज़े से मुश्किल में जरूर पड़ेंगे मन पर नियंद्रन रखना सिखें क्योंकि आनियंद्रित मान ही आपके और आपके सभलता के विच का काटा है जिन लोगों का चरित्र बेगदाग है यानि जो लोग बुराईयों से दूर ही और दूसरों के बरती गलत भावनाय नहीं रखते हैं वे त्रेष्ट होते हैं सच्चाई और अच्चाई की तलास में पूरी दुनिया गुमलो अगर वो खुद के अंदर नहीं है तो फिर वो आपको कहीं नहीं मिल सकती छोड़े सिकायत सुकरिया अदा किजिए जितना पास है पहले उसका मचा लेजिए ग्यान धन से उत्तम है क्योंकि धन की तुमको रक्षा करनी पड़ती है और ग्यान तुमारी रक्षा करता है जो लोग चादर से ज़्यादा अपने पाव फेलाते हैं उनकी एक दिन हाथ पहलानी की नौबत आ जाती है खुद के उपर विश्वास रखो सहाब फिर देखना एक दिन ऐसा आएगा कि गड़ी दूसरों की होगी और समय आपका अगर आप महिनत को अपनी आदत बना लेते हैं तो जीवन में आपको सफल होने से कोई रोक नहीं सकता कोई भी व्यक्त की बाहर की चुनोटियों से नहीं हारता है बलकि वो अपने अंदर की कमचोडियों से हारता है एक काम्याब इंसान की निव उसके अच्छे विचार होते हैं अगर किसी व्यक्ति ने बर्द में भी मुस्कुराना सीख लिया तो समझ लिजिए उसने जिन्दकी को जीना सीख लिया है जिन्दकी में अच्छे लोगों की तलास मत करो सव्यम अच्छे बन जाओ सायद आपसी मिलकर किसी की तलास पूरी हो जाए आप किसी काम में कितने समर्थ है या आपको कोई और नहीं बता सकता क्योंकि सव्यम को जितना अच्छा आप चानती हो कोई और चान ही नह सकता है